नमस्कार आप देख रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज और मैं हूँ आपके साथ दिनेश कुमार दिल्ली के डिप्टी सी एम और पूर्व शिक्षामंत्री मनीश सी सोधिया की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है करीब आठ महिने पहले मनीश सी सोधिया को एडी ने शराब घोटाले में गिरफतार कर लिया था जिसके बाद से लगातार मनीश सी सोधिया जेल की सलाकों के पीछे हैं इडी ने मनीश सी सोधिया को दिली सराब नीती में बड़ी जोल करते विए और मुकदमा लगाते विए गिरफतार किया था जिसके बाद से उनकी जो है सद जमानत पर लगातार आठ महीने से उनके वकील जमानत के लिए याचिकाय लगाते जा रहे हैं लेकिन कोड की तरफ से किसी भी प्रकार की राहत मनीश सोधिया को नहीं मिल पा रही है मनीश सोधिया किसे सम्मंदीथ बता दे कि अरिविंद केद्रिवाल के बड़े ही करीबी माने जाते हैं मनीश फिसोधिया एक तरफ जहां दिली की शराब निती के जो ने रूल्स बनाए गए थे उनमें मनीश सोधिया का बढ़ा हाथ हा क्योंकि वह दिल्ली के अबकारी नीत कि मंतराले के मंतरी थे इसी बीचे इडी ने कारेवाही करते वे मनीज सीसोधिया के खिलाब कई ृस की एसे चबूत है लिकिन उसके प्सचाहात मनीज सीसोधिया को चोई जमानधsk 놈 प्याए हालांके उन परिवार से मिले और परिवाल का हाल जाना 6 गंटे के दोरान किसी भी कार्यकरम में चुनावी कार्यकरम या फिर पार्टी की अन्यकति विद्यों में राजनितिक व्यक्तितों कोई भी बयान देने से सुप्रिम कॉर्ट ने रोक लगा दी थी मनी सिसोधिया से जुड़ी भी कमाम बड़ी अपडेट्स और दिल्ली की राजनिति में जो सियासी भुचाल आया हुआ है उसको जानने के लिए आप देखते रहे हैं लगातार नेक्स्ट नाइन न्यूज नमस्कार